दोस्तों जीवन में बहुत बार आपने पैंसिल को हातों में लिया होगा लेकिन आपने पैंसिल का उप्योग सिर्फ लिखने के लिए ही किया होगा आपको जानकर हैरानी होगी कि जिस पैंसिल को आपने बहुत साधारन रूप से लिया वही पैंसिल आपको जीवन बदलने वाले सिक्षा भी दे सकती है और वही मैत्वपूर्ण जानकारी पैंसिल के संदेश के रूप में मैं आपको बताने जा रहा पैंसिल बनाने वाले ने पैंसिल को बना कर डब्बे में रखने से पहले उससे कहा इससे पहले कि मैं तुम्हें संसार में लोगों के हाथ में सौंब दू मैं तुम्हें पाँच बाते बताने जा रहा जिनें तुम हमेशा याद रखना तब ही तुम दुनिया की सबसे अच्छी पैंसिल बन सकोगी पहली बात तुम बहुत से महान विचारों और बहुत सी स्रेश चीजें करने में समर्थ होगी लेकिन इसके लिए तुमें खुद को दूसरों के हाथ में सौपना पड़ेगा तूसरी बात तुमें समय समय पर बेरैमी से चाकू से चीला जाएगा लेकिन एक बहतरीन पैंसिल बनने के लिए तुमें ये सब कुछ सेहना पड़ेगा तीसरी बात तुमसे बहुत सारी गलतियां होंगी लेकिन तुम अपनी गलतियों को जब चाहे सुधार सकोगी चोथी बात तुमारा सबसे महत्पून हिस्सा बाहर वाला नहीं तुमारे भीतर वाला होगा और पाचवी बात तुमें जिस सते पर भी इस्तेमाल किया जाए उस सते पर तुमें अपना निशान छोड़ना पड़ेगा चाहे इस्तिती या परिस्तिती कैसी भी हो तुम्हें लिखना जारी रखना पड़ेगा पैंसिल ने इन पाचो बातों को समझ लिया और कभी न भूलने का वादा किया और फिर वे डिपे के बीतर चली गए दोस्तों अब उस पैंसिल के स्थान पर आप सब अपने आप को रखे देखें उसे बताई गई पाचो बातों को याद करें समझें अगर आपने इन पाचो बातों को समझ लिया तो आप दुनिया के सबसे अच्छे व्यक्ति बन जाएंगे पहली बात आप भी दुनिया के अच्छे और महान कारे कर सकते हैं लेकिन ये तब होगा जब आप अपने आपको किसी ऐसे व्यक्ति के हाथ में सौंदें जो आपको तराश सके आपको महान बना सके उधारन के तौर पे सचिन तेंदुलकर दुनिया के सबसे महान प्लेयर बने वो महान प्लेयर इसलिए बने जोकि उन्होंने अपना पूरा जीवन अपने खोज के हाथों में सौंद दिया था तो अगर आप भी महान बनना चाहते हैं तो आपको भी अपना जीवन किसी के हाथों में सौंद न प्लेयर दूसरी आपके साथ भी समय समय पर कटूता पूर्ण व्यवार किया जाएगा आपके जीवन में भी बहुत सारे उतार चड़ावाएंगे लेकिन जीवन में बड़ा काम करने के लिए आपको ये सब कुछ झेलना होगा तीसरी बात आपको भी इश्वर ने इतनी शक्ति और बुद्धि दी है कि आप अपनी गलतियों को कभी भी सुधार सकते हैं उसका पस्चत आप कर सकते हैं चौती बात जो कुछ आपके बीतर है वही सबसे महत पूर्ण है सारी सकतियां सारी ताकत सारा जोस सब कुछ आपके अंदर डबा हुआ है सब कुछ आपके अंदर चुपा हुआ है उसे कहीं बहार डूने की जरूत नहीं है वो सब कुछ आपके बीतर है सिर्फ अपनी उस ताकत को पहचानने की जुरूत है और पांचवी बार जिस राहा से भी आप गुजरें आपको वहां पर अपने निशान छोड़ने चाहिए चाहे कुछ भी हो जाए अपने कर्टब्यों से आपको विच्रित नहीं होना है जिस रास्ते पर भी आप जाएं जो भी काम आप करें जहां से भी आप गुजरें लोग आपके बारे में बुलें कि वह इंसान है तो यह है पैंसिल की कहानी का मर्म समझ कर स्वेम को ये बताएं कि आप साधरन विक्ती नहीं है कभी भी अपने मन में ये ख्याल ना आने दें कि आपका जीवन बेकार है और आप कुछ नहीं कर सक करते हैं आप जीवन में महान कारे करने के लिए पैदा हुए है इस जीवन के अंदर आप बहुत बड़े-बड़े कारे कर सकते हैं और एक बात हमेशा याद रखें और अपने आप से हमेशा बोलते रहें कि कामियाबी और सफलता मेरा जन्म सित्ह अधिकार